Hello friends, welcome to SSC crackers और इस चैनल पे फिर से आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो SSC CGL 2022 एग्जाम के लिए रेडी हो जाइए टेस्ट सिक्स को देने के लिए। ओके, अभी बैक टू बैक सारे इंपॉर्टेंट वीडियोस बन रहे हैं आपके एग्जाम के लिए और बीच बीच में जो है मॉक टेस्ट भी आप लोगों का ले रहे हैं ताकि ये पता चलते रहे कि कितना क्या प्रिपरेशन है। ठीक है, तो ये जो सेट है ये थोड़ा सा डिफिकल्ट रहने वाला है आप लोगों के लिए, पता नहीं डिफिकल्ट रहेगा या नहीं रहेगा ये तो बाद में पता चलेगा जब आप स्कोर शेयर करेंगे कि आपका कितना आया है। ठीक है, तो चलिए देखते हैं मॉक टेस्ट सिक्स में जो है कैसा क्या परफॉर्मेंस रहने वाला आप लोगों का। सभी क्वेश्चंस टीसीएस पैटर्न पर आधारित हैं। तो स्टार्ट करें हम लोग फर्स्ट क्वेश्चन के साथ। तो चलिए स्टार्ट करते हैं फर्स्ट क्वेश्चन। पहला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर है, Who among the following was the author of Satyarth Prakash written in 1875? निम्नलिखित में से कौन 1875 में लिखी गई सत्यार्थ प्रकाश के लेखक थे? क्या होगा यहां पर राइट आंसर? प्रीवियस में पूछा गया क्वेश्चंस हैं। पहले क्वेश्चन का राइट आंसर होगा Dayanand Saraswati. Okay, next question है, Who among the following national leaders of British India was the first to form the Home Rule League in April 1916 in Poona? Okay, April 1916 में पूना में ब्रिटिश भारत के निम्नलिखित राष्ट्रीय राष्ट्रीय नेताओं में से कौन होम रूल लीग बनाने वाला पहला व्यक्ति था? तो ये था बाल गंगाधर तिलक। कौन थे? बाल गंगाधर तिलक। नेक्स्ट है, Which of the following Mughal rulers built the imperial capital Shahjahanabad? निम्नलिखित में से किस मुगल शासक ने शाही राजधानी शाहजहांबाद का निर्माण किया था? किसने किया था? ये खुद शाहजहां ने करवाया था। ओके, नेक्स्ट है, in Asia Cup 2022 against which of the following countries Virat Kohli scored an unbeaten 122 off 61 balls? तो विराट कोहली ने नाबाद एक सौ बासठ रन कितने गेंदों पे बनाया था? 61 गेंदों में बनाया था। ये किस देश के खिलाफ खेलते हुए बनाया था? तो अफगानिस्तान होगा यहां पर करेक्ट आंसर। ठीक है, नेक्स्ट है, the tomb of Itimad ul Daulah is located at which place? Itimad ul Daulah का मकबरा डैश पर स्थित है, कहां पर स्थित है? तो ये स्थित है आगरा में। ओके, नेक्स्ट है, which of the following is a fundamental duties of a citizen? तो इनमें से जो है कौन सा एक नागरिक का मौलिक कर्तव्य है? ध्यान से ऑप्शन को पढ़ना है, आजकल एक क्वेश्चन पूछे जाते हैं इस टाइप से।
तो देखिए राइट आंसर होगा टू प्रिजर्व रिच हेरिटेज। जो भी रिच हेरिटेज है, नामी हेरिटेज है, ठीक है, उन सबको संरक्षित करना ये हमारा फंडामेंटल ड्यूटी है। नेक्स्ट है the dash festival is celebrated thrice in a year in Assam. Okay, एक वर्ष में तीन बार मनाया जाता है, ठीक है। वो कौन सा त्यौहार है असम का? तो बिहू है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है which of the following states का state government announced in March 2022 to confer the Sushma Swaraj award on women for their contribution to different walks of life. Okay, तो किस राज्य सरकार ने यह घोषणा किया है सुषमा स्वराज अवार्ड का? ओके, तो राइट आंसर होगा यहां पर हरियाणा। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, what was Turkan e Chahalgani formed by Iltutmish? Okay, तो इल्तुतमिश द्वारा गठित तुर्कान ए चहलगानी क्या था? चहलगानी क्या था? ये था group of 40 Turkish army. Okay, next है when did the rolling plan come into effect? Rolling plan कब लागू हुआ? रोलिंग प्लान कब लागू हुआ था? तो ये लागू हुआ था after the fifth five year plan. Okay, after the fifth five year plan. Next है which of the following movements of Mahatma Gandhi was his first movement in British India against indigo planters? तो महात्मा गांधी का निम्नलिखित में से कौन सा आंदोलन ब्रिटिश भारत में इंडिगो प्लांटर्स के खिलाफ उनका पहला आंदोलन था? वो था चंपारण सत्याग्रह। नेक्स्ट है which of the following is the regulatory body for micro finance institution in India? निम्न में से कौन भारत में माइक्रो फाइनेंस संस्थानों के लिए नियामक निकाय है? ध्यान से इसका आंसर देना है, मुझे मालूम है इस क्वेश्चन में बहुत सारे लोग गलत आंसर देंगे, तो इसका आंसर याद कर लीजिए, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया होगा। ठीक है, regulatory body for micro finance institution in India, तो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया होगा। नेक्स्ट है Gopi Krishnan, Gopi sorry Gopi Krishna, a great personality in Kathak and famous as an Indian dancer, actor and choreographer belong to which gharana? देखिए वापस से एक घराने का क्वेश्चन पूछ लिया है मैंने आपसे। तो ये गोपी कृष्णन जो है ये किस घराने से आते हैं? तो बनारस घराने से आते हैं। Who is known as the father of Indian census? Okay, भारतीय जनगणना का जनक किसे कहा जाता है? ये कहा जाता है हेनरी वॉल्टर को। नेक्स्ट है during whose reign was Devagiri renamed Daulatabad? ठीक है, देवगिरी नाम, देवगिरी का नाम किसके शासनकाल में दौलताबाद रखा गया था?
देवगिरी का नाम किसके शासनकाल में दौलताबाद रखा गया था? तो मोहम्मद बिन तुगलक के शासनकाल में रखा गया था। Henry Vivian Derozio is related to which of the following movement? Henry Vivian Derozio निम्नलिखित में से किस आंदोलन से संबंधित हैं? तो वो हैं किससे? तो यंग बंगाल मूवमेंट होगा यहाँ पर राइट आंसर। नेक्स्ट है, which of the following countries introduced world's first dual mode vehicle that can run on roads and tracks? तो वो कौन सा कंट्रीज है? किस देश ने दुनिया का पहला दोहरे मोड वाला वाहन पेश किया जो सड़कों और पटरियों पर चल सकता है? तो जापान होगा यहां पर करेक्ट आंसर, ठीक है। The E Amrit project launched by the government of India in November 2021 is related to, किससे रिलेटेड है ई अमृत? ई अमृत परियोजना का संबंध किससे है? तो इलेक्ट्रिक व्हीकल से है। नेक्स्ट है, law of giving effect to fundamental rights can only be made by the dash. मौलिक अधिकारों को प्रभावी करने का कानून केवल डैश द्वारा बनाया जा सकता है। किसके द्वारा बनाया जा सकता है? तो पार्लियामेंट के द्वारा बनाया जा सकता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कैलाश नाथ टेम्पल नहीं, Kailash Nathar temple, okay, is located in which of the following states of India? Kailash Nathar मंदिर भारत के निम्नलिखित में से किस राज्य में स्थित है? तो ये है तमिलनाडु में, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Mehtab Bagh is is the part of the which of the following famous monuments of India? Mehtab Bagh Bharat के निम्नलिखित प्रसिद्ध स्मारकों में से किसका हिस्सा है? किसका हिस्सा है मेहताब बाग? ये है बी ताजमहल यहाँ पर होगा राइट आंसर, ठीक है। इस क्वेश्चन पे डाउट है मेरे को, बीबी का मकबरा होना चाहिए या ताजमहल, ठीक है। इसका आंसर आप लोग कमेंट करके तो देखना, चेक चेक करके। अब ऐसा क्वेश्चन अगर एग्जाम में आ जाए, अब देखिए चलिए ठीक है, ऐसा है सिचुएशन तो मैं बता देता हूँ। मान के चलिए <clears throat> कि इसका आंसर ताजमहल है, ठीक है, तब तो सबको दो मार्क्स मिल जाएंगे। अब इसका आंसर मतलब ssc ने ताजमहल दे दिया, ओके, और जबकि आंसर होगा बीबी का मकबरा, तो इस केस में सबको दो मार्क्स मिल जाएगा बोनस के रूप में, है ना। इसका आंसर आप कमेंट करके बताएंगे कि ये कहाँ है। नेक्स्ट है, the first complete census of India was taken in the year of dash. Bharat की पहली पूर्ण जनगणना डैश वर्ष में की गई थी, कब की गई थी?
ये 1881 में किया गया था, ठीक है, 1881। नेक्स्ट है which one of the following was the last dynasty of Vijayanagar empire. निम्नलिखित में से कौन सा विजयनगर साम्राज्य का अंतिम राजवंश था? लास्ट डायनेस्टी की बात हो रही है, तो क्या होगा यहां पर right answer? Aravidu dynasty. Next है the famous Sundarbans forest are found in which of the following states of India. Sundarban one Bharat के निम्नलिखित में से किस राज्य में पाए जाते हैं? तो ये तो सिंपल है, वेस्ट बंगाल हो जाएगा। नेक्स्ट है which of the following states of India does not share the border with Nepal. Bharat के निम्नलिखित राज्यों में से कौन सा नेपाल के साथ सीमा साझा नहीं करता है? तो वो है हिमाचल प्रदेश, ठीक है, क्योंकि नेपाल तो इस साइड हो गया, हिमाचल तो ऊपर हो गया, तो हिमाचल प्रदेश होगा राइट आंसर। बाकी ये सेट यहीं पर समाप्त होता है। कितना क्या स्कोर आया है ये आप कमेंट करके बताएंगे कि आपका स्कोर कितना आया है, ठीक है। चलिए ये मेहताब बाग वाला देख लेते हैं, इसका कंफर्मेशन यहीं कर देते हैं, ठीक है। पता नहीं आप लोग कमेंट करेंगे कि नहीं करेंगे, आप भी सोच रहे होंगे कि सर ये क्या कर रहे हैं। अरे ये तो ताजमहल सही है आंसर, ठीक है, मैं ही ज्यादा दिमाग लगा रहा था। Taj Mahal is the right answer, ठीक है। मेहताब बाग जो है ये ताजमहल का ही पार्ट है। ओके गाइस, तो चलिए इसका सॉल्यूशन यहीं पर हो गया है। मिलते हैं अब आपसे नेक्स्ट वीडियो में, ठीक है, नेक्स्ट मॉक में। तब तक के लिए जो है ऑल द बेस्ट।